यह decision ठीक है, इसके मातलब है कि RCMP, Royal Canadian Mounted Police, वो investigation कर रहा है, वो हमारी High Commissioner को interrogate करना चाहता है। मेरा hope है, मेरा प्रार्तना है कि दोनों government इस बारे में सोच के पात de-escalate करने के लिए कोशिस करेंगे। यह decision ठीक है क्योंकि Canada ने हमको काहा है कि हमारा High Commissioner और दूतरे कुछ डिपलमाट्स भी, persons of interest in the context of the investigation or Niger killing के बारे में, इसके मातलब है कि RCMP, Royal Canadian Mounted Police, वो investigation कर रहा है, वो हमारी High Commissioner को interrogate करना चाहता है। यह ठीक नहीं है, इसलिए हमने इनिश्चे लिया उनको recall करने के लिए। लेकिन, वो कनेडा ने काहा है कि High Commissioner और दूतरे डिपलमाट्स भी, उसके मतलब है कि High Commissioner के बिना दूतरे डिपलमाट्स को भी इंडिरगेट करना उचाहते हैं। है न, हम उनको वापस recall किया नहीं है, तो थोड़ा complicated है। मेरा hope है, मेरा प्रारतना है कि दोनों government इस बारे में सोच के पात, de-escalate करने के लिए कोशिश करेंगे। लेकिन मैं सोचता नहीं हूँ कि वो करेगा। जो कुछ signals हमको अभी मिलते है कि यह और escalation होगा। जब तक Justin Trudeau उदर प्राइम मिनिस्टर है, ठीक होगा नहीं है। और Canada में election आने वाला साल में है, 2025, ओटम में है। बेचेक अड्वान्स कर सकता है। और Justin Trudeau को popularity ऊपर जाता नहीं है, नीचे जा रहा है। यह न, economy भी बहुत difficulties है। तो बेचेक next election में Justin Trudeau जीते गानेगी। तो नया government हो जाएगा। तो हमारा relations, you know, थोड़ा बेटर होगा। लेकिन मेरा प्राफ्तना यह है कि हम उतना तक मत बेट करना है। अभी बेखुद escalation हुआ है, कोशिस करना है वो नीचे। लेकिन मैं कुछ signal देखते हैं, investigation, वो नीजर खेलिंग के बारे में। इसके मातलब है कि RCMP, Royal Canadian Wounded Police, वो investigation कर रहा है। वो हमारी High Commissioner को interrogate करना चाहता है। यह ठीक नहीं है। इसलिए हमने एन निश्चे लिया उनको recall करने के लिए। लेकिन वो कनेडा ने कहा है कि High Commissioner और दूसरे Diplomats भी। उसके मतलब है कि High Commissioner के बिना दूसरे Diplomats को भी interrogate करना चाहते है। है ना, हम उनको वापस recall किया नहीं है। थोड़ा complicated है। मेरा hope है, मेरा प्रारतना है कि दोनों government इस बारे में सोच के पाथ de-escalate करने के लिए कोशिश करेंगे। लेकिन मैं सोचता नहीं हूँ कि वो करेगा। जो कुछ signals हमको अभी मिलते है कि यह और escalation होगा। जब तक Justin Trudeau उदर प्राइम मिनिस्टर है, ठीक होगा नहीं है। और Canada में election आने वाला साल में है, 2025 ओटम में है। बेचेक अडवांस कर सकता है। और Justin Trudeau को popularity ऊपर जाता नहीं है, नीचे जा रहा है। यह न, economy भी बहुत difficulties है। तो बेचेक next election में Justin Trudeau जीते गा नहीं। तो नया government हो जाएगा। तो हमारा relations, you know, थोड़ा better होगा। लेकिन मेरा प्रातना यह है कि हम उतना तक मत वेट करना है। अभी बेखुत escalation हुआ है, कोशिस करना है नीचे। लेकिन मैं कुछ signal देखते नहीं है। News Nation अब WhatsApp पर खपरों के ताजा अपडेट के लिए News Nation के इस QR Code को स्कैन करें।